Hello and welcome friends, स्वागत है आप सभी का YouTube channel masters in ethical hacking पे। तो दोस्तों आज मैं जिस टूल के बारे में आप लोगों को बताने वाला हूँ वो वाईफाई पेनेट्रेशन टेस्टिंग के लिए बहुत ही ज़बरदस्त टूल है, जिसकी मदद से आप वाईफाई की कमियों का पता लगा पाएंगे और उसे सही कर पाएंगे। इसके साथ साथ network की कमियों का पता लगाने के लिए भी काफ़ी ज़बरदस्त और बेहतरीन ये टूल मुझे लगा, क्योंकि हमारे जो टॉपिक हैं वो पेनेट्रेशन टेस्टिंग को लेकर चल रहे हैं। हमारी जो क्लासेस हैं ओ एस सी पी से रिलेटेड, उनमें पेनेट्रेशन टेस्टिंग ही मैक्सिमम बताया गया है, तो उसी के अकॉर्डिंगली मुझे ये ज़रूरी लगा, तो मैं इस टूल के बारे में आप लोगों को बता देता हूँ। जिस टूल का हम इस्तेमाल कर रहे हैं उसका नाम है फ्रीवे, और टूल के बारे में सारी जानकारी यहाँ पे लिखी हुई है कि ये टूल बनाया ही इसलिए गया है जिससे कि पेनेट्रेशन टेस्टर्स और सिक्योरिटी ऑडिटर्स जो हैं वो उनके काम में उन्हें हेल्प मिल सके, ताकि network और वाईफाई की जो कमियां हैं उनका पता लगाया जा सके। इसे इंस्टॉल करने का प्रोसेस यहाँ पे लिखा हुआ है, आप ये प्रोसेस अपना सकते हैं गिट क्लोन करके भी, और सिंपली एक कमांड से भी पूरा टूल इंस्टॉल हो जाएगा। मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ सूडो पिप इंस्टॉल, और आप चाहें तो इस कमांड को लिखकर भी इसका इस्तेमाल जो है वो कर सकते हैं। तो गाइज़ यहाँ पे देखिए, जस्ट पहले मैं आपको इंस्टॉल करके दिखा देता हूँ कि जो टूल है वो किस तरह से इंस्टॉल होगा। जैसे कि हमने यहाँ पे लिखा सूडो पिप इंस्टॉल। अच्छा देखिए, ये मतलब सीधे सीधे जैसे कि मैंने बताया कि कमांड लिखकर भी इंस्टॉल हो जाएगा, और मतलब अगर आप गिट क्लोन करके करना चाहें तो उससे भी इंस्टॉल हो जाएगा। तो ये तरीके हैं। इन सब के अलावा मैं आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पे देखो ये प्री पहले से ही दिखा रहा है कि रिक्वायरमेंट जो है वो फुलफिल है। तो गाइस जैसे ही इंस्टॉल हो जाता है हमें लिखना होगा टूल का नाम फ्रीवे, और जैसे ही आप फ्रीवे का नाम लिखेंगे टूल जो है वो रन हो जाएगा। अच्छा, इसमें सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ है वो है कि जो आपका वाईफाई कार्ड होना चाहिए आपके पास एक तो, और दूसरा वो मॉनिटर मोड में होना चाहिए। जैसे कि ये देखो, ये हमें दिखा रहा है कि भाई ये मैनेज मोड में, मॉनिटर में नहीं है, तो ये ध्यान रखना है। आपका जो कनेक्शन है वो वाईफाई होना चाहिए, वाईफाई कार्ड अलग से लगा होना चाहिए, तभी ये काम करेगा। तो चलिए हम इसे मॉनिटर मोड में कर देते हैं। मॉनिटर मोड में करने के लिए आपको सबसे पहले लिखना होगा sudo ifconfig VLAN zero down, मतलब सबसे पहले वाईफाई को हम बंद करेंगे ताकि उसकी जो सेटिंग्स हैं वो प्रॉपरली अपडेट हो सकें। उसके बाद उसका मोड चेंज करने के लिए हम कमांड देते हैं। आप इसे चेक करना चाहें तो आई डब्ल्यू कॉन्फिग से भी कर सकते हैं वैसे तो फ़िलहाल हम इसे कर लेते हैं सूडो आई डब्ल्यू कॉन्फिग, यानी कि वाईफाई के लिए दिया जाता है। और फिर हमें यहाँ पे वीलैन का जो है, यानी वायरलेस लैन का जो कम्युनिकेशन हो रहा है हमारा, उसका मोड हमें मॉनिटर कर देना है। तो वीलैन मोड हमने मॉनिटर कर दिया, यानी कि अभी जो हमारी डिवाइस है उसका मोड मॉनिटर हो जाएगा। मॉनिटर का मतलब ही गाइज ये है कि जो डेटा पैकेट्स हैं उन पे नज़र रखना। तो मॉनिटर करने के लिए कि भाई कोई मेलिशियस डेटा तो हमारे network में एंटर नहीं कर गया है, उसके चेकिंग के लिए जो मोड है इसका वो मॉनिटर करना पड़ता है, तभी ये काम करता है। तो देखिए हमने इसे ऑन कर दिया I F config VLAN zero up से। हम एक बार चेक कर लेते हैं कि क्या जो वो मोड है वो चेंज हुआ है या नहीं हुआ है। अभी आप देखेंगे कि ये कनेक्शन जो है वो बंद है, एक तरह से किसी से भी कनेक्टेड नहीं है। तो चलिए देख लेते हैं एक बार। तो गाइज़ ये देखिए वहाँ पे दिखा रहा है activation of network connection fail, यानी कि ये अभी जो है कनेक्ट नहीं हुआ है। तो आप देखेंगे वहाँ पे रीस्टार्ट एक तरह से हो रहा है वो, या आप कह सकते हैं रिकनेक्ट हो रहा है वहाँ पे। ओके गाइस, तो इसके कनेक्शन का आप वेट कर सकते हैं। मोड अभी आप देखेंगे कि वो स्टार्ट हो चुका है, यानी कि जो वाईफाई है वो कनेक्ट हो चुका है हमारा। तो मॉनिटर मोड में कन पूरी तरह से चेंज हुआ या नहीं ये हम चेक करेंगे एक बार। तो गाइस हम यहाँ पे लिख लेते हैं सूडो और आई डब्ल्यू कॉन्फ़िग, ठीक है। तो इसी से हम चेक करेंगे। आई डब्ल्यू कॉन्फ़िग मतलब स्पेशली वाईफाई को चेक करने के लिए, जैसे I F config होता है ना आपका इथरनेट वगैरह को चेक करने के लिए, हालांकि इससे भी कर सकते हैं, लेकिन आई डब्ल्यू कॉन्फ़िग से आपको वीलैन का पता चल जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अभी भी मैनेज्ड है, तो कोई नहीं, अभी भी मैनेज्ड है। तो हम इसका एक और कमांड की अभी हमें ज़रूरत है जो हमने नहीं दी थी, तो वो कमांड हम अप्लाई कर लेते हैं एयरमॉन एन जी, बिकॉज इसी की मदद से हम ये कर पाएंगे, ठीक है। तो एग्जैक्टली सर्विसेज वगैरह जो होंगी इसे, जो इसे इंटरप्ट कर रही है उन्हें ऑटोमेटिक किल करके इसे स्टार्ट कर देगा। तो आप देखिए यहाँ पे मॉनिटर मोड इनेबल आ गया, दैट मीन्स कि जो मॉनिटर मोड है वो इनेबल हो चुका है। तो गाइज हमने यहाँ पे लिखा सूडो और अब आप देखेंगे कि जो मोड है वो मॉनिटर हो चुका है। मॉनिटर मोड होने के बाद, अच्छा मॉनिटर मोड तो हो ही गया है, अब हमें टूल रन करना है और कुछ नहीं, ठीक है गाइस। तो टूल को रन करना बहुत आसान है, आपको जस्ट लिखना है सूडो और फ्री वी, सॉरी फ्री वे आपको लिख देना है। तो जैसे ही आप लिखेंगे, आप देखिए अब की बार हमें ये मैनेज मोड नहीं दिखा रहा है कि भाई मैनेज है या नहीं है। तो नंबर चार ऑप्शन ले लेता हूँ क्योंकि हम वाईफाई का ही काम करने वाले हैं। तो हमने यहाँ पे ले लिया ऑप्शन नंबर चार वीलैन के लिए। तो गाइस जैसे ही मैंने ऑप्शन नंबर चार लिया तो आप देखो उससे रिलेटेड जो प्रॉपर्टीज़ हैं, जैसे कि आपको डेटा पैकेट्स को मॉनिटर करना है कि कोई मैलिशियस तो नहीं है, तो नंबर वन पे है। मैं एंटर कर देता हूँ यहाँ पे। एंटर करने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे कि <clears throat> ये देखिए जो जो कनेक्शंस थे वो हमारे पास आ चुके हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं जो शो कर रहा है कि हमारे वाईफाई का एक्सेस पॉइंट कौन सा है और जो इसके क्लाइंट हैं वो कौन-कौन से हैं। तो यहाँ पे आप अलग-अलग देखेंगे कि जो एक्सेस पॉइंट है वो अलग चीज़ है, लेकिन जो क्लाइंट्स हैं, क्लाइंट्स मतलब इस वाईफाई के साथ जो लोग जुड़े हुए हैं, जो क्लाइंट्स हैं वो अलग-अलग हैं। तो गाइज़ इस तरह से यहाँ पे ये मॉनिटर करने में आपको हेल्प करेगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं उस जो भी हमारे क्लाइंट्स हैं उनसे रिलेटेड जानकारी ये हमें शो कर रहा है। दूसरा, अब मतलब ये तो हमें पता चल गया कि हाँ भाई इससे हम मॉनिटर कर सकते हैं। जो मेन चीज़ है याद रखने वाली वो बस यही है कि आपका जो वाईफाई आपके पास कार्ड होना चाहिए और उसका मॉनिटर मोड इनेबल होना चाहिए। मैं मॉनिटर मोड कैसे इनेबल होता है ये मैं आप लोगों को बता चुका हूँ। तो इसे बंद करने के लिए आपको क्यू प्रेस करना है और उसके बाद क्यू से क्विट हो जाएगा और एंटर कर देना है। जैसे ही आप क्यू और एंटर करेंगे दोब-, फिर दोबारा से आप एक बार एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद बैक ये हो जाएगा। अब देखिए दोबारा से सेम ऑप्शन है, आठ ऑप्शन आपके पास हैं। आप जो भी वर्क करना चाहते हैं अपनी ज़रूरत के हिसाब से यहाँ पे वो वर्क कर सकते हैं। जैसे कि पूरे नेटवर्क को अगर मुझे ऑडिट करना है तो ऑप्शन नंबर फाइव मैं यूज़ करूँगा, ठीक है, वो है पूरे नेटवर्क को चेक करने के लिए। सो गाइज ऑप्शन नंबर फाइव में आप यहाँ पे देखेंगे या फिर देखो सारी चीज़ें हैं। तो ये कह रहा है कि भाई एपी नंबर चाहिए, यानी एक्सेस पॉइंट या मैक एड्रेस चाहिए, तभी ये उस चीज़ पे नज़र रख पाएगा। तो गाइस ये सबसे इंपॉर्टेंट है। अग हमें क्या करना चाहिए था, पहले ही जो अभी हमने थोड़ी देर पहले किया वहाँ से हमें एपी और मैक नंबर को कॉपी करना चाहिए था। चलिए मैं इसे क्विट कर देता हूँ। क्यू प्रेस करके कोई भी की प्रेस कर देनी है, एंटर कर देना है अगेन। उसके बाद हम पहले इसे पैकेट नंबर वन ऑप्शन यूज़ कर लेते हैं और नंबर वन ऑप्शन यूज़ करने के बाद हम इसमें से जो भी एपी वाला जो ऑप्शन आ रहा है हमारा या मैक वाला जो ऑप्शन आ रहा है उसे हम कॉपी कर लेते हैं। ठीक है गाइज़, यहाँ पे ये सारे ऑप्शन हमें मिल रहे हैं। तो इनमें से मैक या एपी कोई भी एक चीज़ कर लीजिए, क्योंकि उसमें दोनों ऑप्शंस आ रहे थे। तो हम यहाँ पे मैक या एपी को कॉपी कर लेंगे। आपको राइट क्लिक करके भी कर सकते हैं, कंट्रोल शिफ्ट सी से भी कर सकते हैं। तो मैंने इसे कॉपी कर लिया और कॉपी करने के बाद, ओके, कॉपी करने के बाद चलिए हम अपने ही ऑप्शन पे चलते हैं नंबर फाइव पे, ताकि मैं आपको दिखा सकूँ कि ये किस तरह से काम करता है। ठीक है, तो पूरे network को ऑडिट करने में, चेक करने में वाईफाई की अगर कोई चीज़ है तो उसमें ये आपको काफ़ी हेल्प करेगा। देखिए मैंने एपी यहाँ पे एंटर कर दिया, नंबर वन लेंगे, रिकमेंडेड है तो नंबर वन का ही यूज़ करेंगे और अब ये नज़र रखना स्टार्ट कर देगा। तो गाइस जो लोग ये सोच कर आए थे कि इसमें हमने जो पढ़ा है टाइटल उसका तो कोई काम नहीं हो रहा, तो गाइस इसमें वो सारे ऑप्शंस हैं और आप सभी जानते हैं कि यहाँ का कुछ लिमिटेशंस होती है तो उसकी वजह से वो तो नहीं, लेकिन इसमें सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं। यूज़ कैसे करते हैं पूरा मैंने आपको बता ही दिया है। बहुत ज़बरदस्त मुझे ये टूल लगा और अभी लेटेस्ट ही है, तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेंगी इस चीज़ से, क्योंकि कोई भी चीज़ नहीं आती है तो काफ़ी हेल्पफुल भी होती है। तो अगर आप चाहते हैं ऐसी इन्फॉर्मेशन आपको लगातार मिलती रहे तो उसके लिए देखते रहिए YouTube channel masters in ethical hacking and हमारे WhatsApp Channel के साथ जरूर जुड़ें। Thank you friends, good.